अहम सेक्शन हम यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं, जो कि है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन प्रोसेस है, जिसका स्टूडेंट्स को विशेष करके बहुत ईगरली वेटिंग इंतजार है उनका।
बिल्कुल, और क्योंकि हमने आज से आपको बताया ये एक फोन इन कार्यक्रम रहेगा, कोई भी संशय है, सवाल है, हमारे पास वरिष्ठ मेहमान मौजूद हैं स्टूडियो में, आप उनसे पूछ सकते हैं। हमारा नंबर जिसके माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं, हम आपको बताते हैं, जीरो वन वन जो एसटीडी कोड है, लगाना मत भूलिएगा, zero one one two three zero nine seven five three two. तो इससे हमसे संपर्क करें और अपने सवाल पूछें। आइए अक्षय, कौन है हमारे साथ मेहमान मौजूद?
और जी बिल्कुल, इन सवालों का और आपकी सारी क्यूरीज का जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में जो जुड़े हैं वो obviously professor Balram Pani, dean of colleges from Delhi University हैं, और उनके साथ साथ
Welcome sir. उनके साथ हैं professor R K Gupta, sir principal Ramlal Anand college हैं।
नमस्कार।
सर आपका बहुत बहुत अभिनंदन, स्वागत।
नमस्कार।
सबसे पहले सर ये जानना चाहेंगे कि एडमिशन प्रोसेस डीयू का लास्ट लेग पे है, इसकी आखिरी तारीख क्या है, इसके बारे में बच्चों को बताएं।
इसमें अभी तक हम दो चरण पूरे कर चुके हैं, राउंड वन और राउंड टू।
जी।
अब तीसरा राउंड शुरू होने वाला है, जिसको हमने मिड एंट्री का नाम दिया है।
जी। ठीक है।
इस मिड एंट्री में जो एप्लीकेशंस एक्सेप्ट की जाएंगी वो सात सितंबर से शुरू होगा।
हाँ जी। हम्म।
तीन दिन बच्चों को सेवन सितंबर से और नाइन्थ सितंबर तक चांस मिलेगा उसमें री अप्लाई करने के लिए।
हम्म। ठीक है। सो सर इसमें जिनका एडमिशन हो गया है वो भी अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जिनका हुआ ही नहीं है अभी, बस वो स्कोर लेके सीयूईटी का अभी भी इंतजार में है?
जिनका पहले एडमिशन डीयू में हो चुका है राउंड वन राउंड टू में, वो एलिजिबल नहीं होंगे इस राउंड के लिए।
जी। जी। ओके।
वो ऐसे बच्चे जिन्होंने फेस वन भी नहीं दिया, फेस टू में भी अप्लाई नहीं कर पाए, या किसी कारण से उनका एडमिशन कैंसिल हो गया करने के बावजूद भी, या अब तक उनका नंबर नहीं आया है, तो ऐसे सारे स्टूडेंट्स को ये मिड एंट्री के तहत मौका मिलेगा।
Okay fine. सर इसके साथ साथ आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि कई बच्चे ऐसे होते हैं कि एडमिशन हो गया लेकिन लास्ट मोमेंट पे किसी वजह से, क्योंकि इतना रश रहता है पोर्टल पे भी, तो क्या-क्या ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं which they need to carry handy while filling up the form?
देखिए, आपका जो एजुकेशनल बैकग्राउंड का जितने भी सर्टिफिकेट्स है ये सारी आपका साथ कैरी करें, और जितना अगर आपका कोई कैटेगरी में आते हैं तो कैटेगरी का सर्टिफिकेट भी साथ मिले तो आपको यहीं है इंस्टेंटली वहीं पर एडमिशन हो जाएगा।
जी। हम्म। ओके। अच्छा।
नहीं तो जो रूल्स है, रूल्स के हिसाब से कोई भी पेपर कमी है तो आपने अगर कहीं पर प्रोविजन है, अगर छोटा मोटा पेपर है तो आपने अंडरटेकिंग दे के आप दे सकते हैं कि भाई हमने दस दिन पंद्रह दिन के अंदर हमने जमा कर देंगे कर देंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ ऐसे पेपर होता है जो कि इंस्टेंट देना ही पड़ेगा, आपको वहाँ पर देना कंपलसरी होती है।
अच्छा। हम्म। एंड सर इसकी जो फी पेमेंट है वो भी तुरंत तभी करनी पड़ती है?
नहीं, फ़ी पेमेंट तो आपका सारी होने का बाद जो पोर्टल में आता है तब आपको फ़ीस जमा करना पड़ता है।
हम्म।
जब फीस जब, जब तक जमा नहीं है तब तक आपका एडमिशन कंफर्म नहीं है।
जी।
ओके। हम्म।
प्रोफेसर पानी, ऑब्वियसली शुरुआत में भी जैसे हमने इस सेक्शन को शुरू किया तो अपग्रेडेशन ऑफ कोर्सेज के बारे में बात की थी और व्यूअर्स भी थोड़ा सा इस बारे में थोड़ा सा डिटेल से जानना चाहेंगे कि अपग्रेडेशन ऑफ कोर्सेज किस तरह से क्या प्रोसेस है और क्या क्या वहां पे उनके लिए ऑप्शंस अवेलेबल रहती हैं स्टूडेंट्स के लिए।
मतलब कि एक स्टूडेंट ने बहुत सारी चॉइस अपने फॉर्म में भर रखा है।
जी।
सपोज अपना एक फर्स्ट चॉइस है, इसको मिला नहीं, सेकेंड या थर्ड चॉइस में इसको मिल गया तो वो एडमिशन ले लिया।
हम्म।
एडमिशन लेने का बाद वो इंतजार करेगा कि second cut off third cut off में कहीं उसका वो जो कोर्स आपने चॉइस ऑफ कोर्सेज जो अपग्रेड करना है, अगर वो कोर्स आ गया तो वो कोर्स को स्विच ओवर कर सकता है।
हम्म। जी। हम्म।
वो अपने वो अपना पोर्टल से अपना मेल में आएगा।
ठीक है।
अगर आप जब तक एक्सेप्टेंस नहीं देंगे तब तक आपका अपग्रेड नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
अगर आपने एक बार अपग्रेड कर ही दिया तो जो पहला एडमिशन है वो कैंसिल हो जाएगा और आपने अपग्रेड को चले गए।
हम्म।
और अपग्रेडेशन हमेशा ये ध्यान रखना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे पास आते हैं कंप्लेन लेके कि सर मैं तो इसी कॉलेज में था। कॉलेज का अपग्रेडेशन नहीं होता है, ये ध्यान रखें।
हम्म।
हमेशा कोर्स का अपग्रेडेशन होता है।
हम्म।
आपका जो चॉइस ऑफ कोर्सेस आपने डाल रखा है उसी अकॉर्डिंगली होगा।
एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं जम्मू एंड कश्मीर से, देवेश्वर गुप्ता जी, आप हमारे साथ DD Morning Show का भाग बने, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
Ma'am good morning ma'am, thank you so much ma'am, आपने मुझे मौका दिया यहाँ पर बात करने के लिए।
आपका बहुत बहुत आभार। सवाल पूछें।
मैम मेरा क्वेश्चन ये है कि मैम मैंने राजौरी डिस्ट्रिक्ट से मैम बीएससी की है फिजिक्स मैथ ज्योग्राफी में।
ओके।
तो मैम मैं आगे एडमिशन लेना चाहता हूँ मास्टर्स में डीयू में, तो मैम क्या प्रोसेस रहेगा मैम, इसके बारे में बताएंगे मैम?
अच्छा, तो अभी हम अंडरग्रेड कोर्सेज की बात कर रहे थे, ये मास्टर्स के बारे में जानना चाह रहे थे।
मास्टर का भी कोई भी मास्टर हो कोर्स वो थ्रू एंट्रेंस एग्जाम होती है।
हम्म।
आपने जो भी कॉम्बिनेशन है, आपने मास्टर में जो आपने नहीं पढ़ा है, जो ग्रेजुएशन में नहीं है, उसमें आपने मास्टर नहीं कर सकते।
हम्म।
सिर्फ दो तीन कोर्सेस है जिसमें आपने कर सकते हैं, जैसे पॉलिटिकल साइंस, आपने किसी भी कोर्स का हो आप पॉलिटिकल साइंस में मास्टर कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो आपको जो आपने ग्रेजुएशन जो कोर्सेस ले रखा है उसी कोर्स के आपने मास्टर ले कर सकते हैं, लेकिन it is through the entrance exam only.
हम्म, जैसे सर ने कहा कि एंट्रेंस एग्जाम देना जरूरी होगा अगर आप मास्टर्स के किसी भी कोर्स में एडमिशन दाखिला लेना चाहते हैं।
जैसे हाँ। और इस साल स्पॉट राउंड थ्री अभी हम कंप्लीट करने वाले हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के एडमिशन्स का।
जी। राइट।
तो अगर उस टाइम तक किसी ने अगर एग्ज़ाम नहीं दिया है या इसमें अप्लाई नहीं किया है तो depend on on number of seats ये आगे के और एडमिशन प्रोसेस डिसाइड डिसाइड होगा।
जी। right. सर वापस आते हैं, अगर अंडरग्रेड कोर्सेज की बात करें तो सीयूईटी का ही स्कोर मान्य रहता है लास्ट कट ऑफ तक, राइट?
जी जी।
इसके अलावा सर बहुत सारे हमारे ईसीए कैटेगरी होती हैं, स्पोर्ट्स कैटेगरी होती हैं, उन लोगों को इस फाइनल कट ऑफ में कैसे अप्लाई किया जाए, उनके लिए क्या विशेष प्रावधान है?
देखिए, जिन्होंने भी सी स्कोर या सी एग्ज़ाम दिया है तो उनके पास एक स्कोर सबको मिलता है।
जी। ओके।
उसके बाद फिर वो स्पोर्ट्स और ईसीए के उनके पास कुछ सर्टिफिकेट्स होते हैं जहाँ पर उन्होंने National लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर या किसी भी अपने यूनिवर्सिटी या स्कूल लेवल पर कुछ अचीवमेंट्स उनकी होती हैं जिनके बेस पर कुछ मार्किंग होती है।
हाँ जी। हम्म। जी सर। हम्म।
तो उस मार्किंग के हिसाब से इनकी ट्रायल्स होती हैं। ईसीए में जो सब कैटेगरीज हैं, डांस है, म्यूज़िक है, डिबेट है, क्रिएटिव राइटिंग है, ये काफ़ी चौदह करीब ऐसी सब कैटेगरीज हैं जिनके अंडर ट्रायल्स होंगी।
ओके। हम्म।
इसी तरह स्पोर्ट्स कैटेगरीज हैं, वहाँ पर भी ट्रायल होंगी।
हम्म। ओके।
तो सी स्कोर कंपलसरी है, उसके बाद ट्रायल्स हैं।
हम्म।
ट्रायल्स में हर एक सर्टिफिकेट की एक मार्किंग है।
हम्म।
सर्टिफिकेट मार्किंग का मतलब ये है कि अगर वो National खेला हुआ है, वहाँ पर उसका कोई मेडल है, उसके कुछ नंबर अलग हैं, उससे कम है उसके पॉइंट्स अलग हैं।
अच्छा। सो National स्टेट उसके हिसाब से आपको
हिसाब से हाँ ना, हम लोग मार्किंग करते हैं और मार्किंग के हिसाब से फिर जो स्कोर आता है उसके बेस पर फिर उसको प्रेफरेंसेस स्टूडेंट भरता है, किस कॉलेज में उसको एडमिशन मिलेगा, किस कोर्स में मिलेगा।
ओके ओके
जी प्रोफेसर गुप्ता, एक थोड़ा सा कंफ्यूजन जो व्यूअर्स को भी रहता है स्पेशली स्पोर्ट्स सेक्शन में, क्योंकि स्टडीज का थोड़ा सा एक साइड थोड़ा कहीं ना कहीं एक कॉम्प्रोमाइज तो हो ही
जी जी।
कॉम्प्रोमाइज होता है, बिल्कुल।
जाता है, उनको थोड़ा सा ये कंफ्यूजन भी रहता है कि क्या सिर्फ National लेवल के प्लेयर्स को ही केटर किया जाता है या इसमें सिर्फ मेडलिस्ट प्लेयर्स को आप केटर करते हैं या स्टेट लेवल के भी कर सकते हैं उसमें?
नहीं, हम सभी को करते हैं। उसके वो डिपेंड करता है कि वो किस मार्किंग उनकी उसी के हिसाब से, क्योंकि हर उसके मार्क्स उनके मेडल के हिसाब से, उनके जिस स्टेट पर या जिस लेवल पर वो खेले हैं उसके हिसाब से अलग अलग मार्किंग होती है।
मार्किंग उनकी डिग्री के किस तरह।
हम्म।
On this point, uh, Professor Gupta, we have a caller, uh, uh, Miss Mamta from Punjab. Uh, Mamta ji, uh, thank you हमें ज्वाइन करने के लिए एंड uh, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन में आपने कॉल किया है। Please uh, uh, tell your question to the experts here.
Hello,
Ji Mamta,
good morning sir.
Good morning.
good morning.
हाँ सर, मैं ये कहना मैं ये पूछना चाहती हूँ, मेरी बिटिया ने डीयू का एग्ज़ाम दिया हुआ है, उसके 580 नंबर हैं, तो <laughs> वो एडमिशन लेना चाहती है, क्या हम वेट करें क्योंकि सभी कॉलेज के वो बंद हो गए हैं एडमिशन्स, तो हमें बहुत मतलब दिक्कत भी हो रही है और डर भी लग रहा है।
<laughs> ये I think इनकी जो समस्या है वो बहुत सारे पेरेंट्स की है कि अब लास्ट मोमेंट आ गया है, कहीं पे अभी तक दाखिला नहीं मिल पाया है, तो इनको आप क्या सुझाव देंगे सर?
ये बिल्कुल हाँ। देखिए, आप सबसे पहले अभी मिड एंट्री, जैसे हमने अभी बताया कि सेवन सितंबर को मिड एंट्री शुरू होने वाली है, आप उसमें पार्टिसिपेट ज़रूर करें।
जी।
जिन कोर्सेज में भी सीट्स यूनिवर्सिटी में अवेलेबल होंगी उसमें उनको कंसीडर किया जाएगा।
जी, तो आप मन छोटा ना करें, उदास ना हो, अभी भी आपके पास मौका है।
और
जैसे सर ने बताया अभी सात तारीख से ये प्रक्रिया शुरू होगी, तो आप इसका फायदा उठा सकती हैं, लाभ ले सकती हैं। आगे बढ़ते हैं सर, ये भी जानना चाहेंगे, कई बच्चे ऐसे होता है कि अब डीयू में तो एडमिशन मिल नहीं पाया है, और क्या-क्या एवेन्यूज उपलब्ध हैं, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज में वो अप्लाई कर सकते हैं, प्लीज बताएँ।
दिल्ली यूनिवर्सिटी में तो दो और ऑप्शन है।
अच्छा,
एक है school of open learning, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को वो कैटरिंग करता है।
okay जी सर,
उसका बाद जो वोमेन स्टूडेंट्स है पर्टिकुलरली, उनके लिए भी एन सी ओ एम है, non collegiate women's education board.
जी, okay, hmm
इसमें सारी वोमेन्स को ही ये कैटरिंग करते हैं।
हम्म
तो it is around in first year में it is around thirty five thousand students लेते हैं।
अच्छा, oh lovely. तो सर इसमें पैन इंडिया अप्लाई कर सकते हैं या दिल्ली एनसीआर के लिए?
नहीं, it is only for the Delhi and NCR, इसमें सारी अप्लाई नहीं कर सकते, दिल्ली एंड एनसीआर
okay, अच्छा। सो ये अ, आपको कैंपस में आके क्लासेस अटेंड करनी पड़ती हैं?
नहीं। इसका डिफरेंट उनका अभी right now in NCUM there are 26 centers in different areas, ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ,
ji, अच्छा, पूरे दिल्ली NCR में।
जी।
सारी दिल्ली में ये करीब अराउंड 26 सेंटर्स है।
ओके,
और आपका वो चॉइस जिस इलाकों को आप बिलोंग करते हैं उसी नियर बाई जो सेंटर आप चूज करेंगे तो उसी उसके जा सकते हैं।
आप वहाँ जा सकते हैं। अच्छा, सो सर इसमें भी काफ़ी सारे कोर्सेज उपलब्ध होंगे, I am sure.
और
हाँ अभी है, अभी चल रहा है उसका एडमिशन, अभी सेकंड लिस्ट अभी निकली है, आज आज निकली है इनफैक्ट।
Okay hmm
तो आज आपने जा के आप देख सकते हैं एनसीयूएम में। और एनसीयूएम को आपने ये दूसरा तरीके से ना सोचे कि it is a sub standard course, it is not like that, कि ये वही है।
या या so sir degree उनको दिल्ली यूनिवर्सिटी की मिलती है।
हाँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी का डिग्री मिलेगा, सेम कोर्सेस, मतलब ऑलमोस्ट सेम कोर्स डिजाइन है।
अच्छा, लेकिन इसकी सर एलिजिबिलिटी कैसे निर्धारित होती है?
ये एलिजिबिलिटी है कि जो अंडर प्रिविलेज सेक्शन है, जैसे कि एनसीयूएम है, अंडर प्रिविलेज कोई भी अपना अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनका एक ही है, जो मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो क्वालिफिकेशन होना चाहिए और वो दिल्ली और एनसीआर की एरिया का होना चाहिए, और वो बाहर से होगा तो वो एलिजिबल नहीं है।
ओके, ओके, नहीं है।
लेकिन एसओएल के लिए आप कहीं से भी हो आपने डाल सकते
तो सर इस सीयूईटी से एडमिशन इस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा?
हो। नहीं, ये सी यू का थ्रू में ये नहीं जाता है।
अच्छा, ठीक है।
ये एसओएल भी हमारा, वो भी हमारा रेस्ट्रिक्शन है दिल्ली का, और ये दिल्ली एसओएल के बाहर से भी अप्लाई नहीं कर सकते आप।
हम्म, Okay okay, हाँ,
very interesting I think ये प्रियदर्शनी काफ़ी एक ब्रॉड अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे specially for the women section है, क्योंकि हर एक की अपने पारिवारिक परिस्थिति होती है, कईयों का ऑफिस होता है।
राइट राइट। नहीं and Akshay, some people are working women, दिन में
वर्किंग, यस,
एग्जैक्टली।
आप काम कर रहे हैं तो आपके पास प्रावधान है पढ़ाई जारी रखने का।
नहीं, वर्किंग वर्किंग वोमेन और plus those employees, means those who are working somewhere else in the regular basis, they also get the opportunity.
employees, yes.
और प्रोफेसर पानी, इन, इन क्लासेस की स्पेशली फॉर वुमेन सेक्शन क्या टाइमिंग रहती है?
अक्षय हमारे साथ लगातार व्यूअर्स जो हैं जुड़ते जा रहे हैं, बीच में आपको इंटरप्ट करना पड़ेगा क्योंकि एक कॉलर हमारे साथ पंजाब से जुड़ी हैं।
नो प्रॉब्लम।
हेलो,
ਹੈਲੋ।
आप सुन पा रही हैं मैम हमें?
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸੁਣ ਪਾ ਰਹੀ ਮੈਡਮ।
जी, कमलेश कौर जी अपना सवाल पूछें।
ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ, ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਬੀਐਸਸੀ ਨਰਸਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲੈ ਲਈ ਆ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ।
अच्छा जी।
ਤੇ ਮੈਡਮ ਸੱਠ ਹਜ਼ਾਰ ਅੱਠ ਸੌ ਅਸੀਂ ਫੀਸ ਪੇ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਰੀਫੰਡ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਹੁਣ?
अच्छा, तो उन्हों
ਜਾਂ ਜਾਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਟ ਸਾਡੀ ਟਰਾਂਸਫਰ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ?
अच्छा।
ਅਸੀਂ ਇੰਨੀ ਫੀਸ ਜਿੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਉਤਾਰ ਸਕਦੇ, ਖਰਚੇ ਦੀ ਜਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਪੈਸੇ ਦੀ।
देखिए अक्षय, आपको ट्रांसलेट करना पड़ेगा, ये मुझे पंजाबी इतना अच्छे समझ नहीं आती है।
आ, तो यहाँ पर थोड़ा समस्या उनकी ये थी कि उन्होंने जो
<laughs>
वो प्राइवेट में, प्राइवेट का जो फीस है रिफंड, प्राइवेट का फीस तो रिफंड जनरली
फीस दी है प्राइवेट कॉलेज से,
हाँ।
हाँ
नहीं होता है।
हाँ।
ये गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूट जो होता है फीस रिफंड हो जाती है। जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में आपने एक जगह पर एडमिशन लेकर तो दूसरा जगह पर जाते हैं तो दूसरा कॉलेज में जाते हैं तो वो फंड यहाँ से वहाँ ट्रांसफर हो जाता है, आपको लेना नहीं पड़ेगा।
जी। हम्म।
इवन आपने एडमिशन कैंसिल भी कर दिया with in the limited time, वो देते हैं एक महीना का टाइम देते हैं, within thirty days only five और ten rupees will be deducted और बाकी everything it will be return back.
अच्छा। oh nice. अच्छा, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में ये प्रावधान है जैसे सर ने बताया, पर प्राइवेट यूनिवर्सिटी के सबके अपने रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, उस हिसाब से अगर वहाँ पे ये
और लेकिन है अपना रूल्स है, हाँ हाँ,
वो अपने कॉलेज की पॉलिसी पता करें कि वहाँ के कॉलेज की पॉलिसी और जिस कॉलेज जो कॉलेज जिस यूनिवर्सिटी से वो कॉलेज अफिलिएटेड है उस यूनिवर्सिटी की क्या पॉलिसी है, वो सभी पर वही लागू होगी, तो वहाँ पता करें तो ज़्यादा बेहतर।
प्रावधान है। हाँ जी। जी। बिल्कुल। हम्म।
फिर भी उम्मीद कम रखें।
चलिए, उम्मीद करते हैं कि उनकी फीस रिफंड हो जाए और उनकी बेटी को मनचाहा कॉलेज भी मिल जाए और मनचाहा कोर्स भी। आ, थोड़ी सी बात हम इस बारे में भी कर रहे थे प्रियदर्शनी की जो विमेन के अलावा भी जब हम दूसरे सेक्शंस की बात करते हैं कि अंडर प्रिविलेज सेक्शंस को भी वहाँ पर प्रेफरेंस दी जाती है, कितने ही मतलब पैन सेक्शन पैन सोसाइटी लोगों को एजुकेशन प्रोवाइड करने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है और उनको अपॉर्चुनिटीज दी जा रही है, तो वो स्पेशली ओपन लर्निंग स्कूल में, और ये जो आपने बात की N C
बिल्कुल। बिल्कुल।
NCUM में
W E B की, वो काफ़ी एक इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है उनके लिए।
हम्म।
नहीं, एनसीयूएम तो इसी के लिए ही बना था
जी।
हम्म।
कि अंडर प्रिविलेज्ड जो बच्चे हैं, मतलब पर्टिकुलरली बेटियां हैं, उन्हीं लोगों को ये एडमिशन मिले, उन लोगों के लिए ये एनसीयूएम खोला गया था 1962 में।
राइट।
और एसओएल में भी इतना बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है, वहाँ पर भी एडमिशन ले सकते हैं। तो इसलिए दिल्ली और एनसीआर में जितने ही स्टूडेंट्स हैं, लेकिन एसओएल जो है वो कोएड है, उसमें लड़का और लड़की दोनों आ सकते हैं।
हम्म।
लेकिन एनसीयूएम में only it is for the reserve for the women.
Uh, sir हमारे डिस्कशन व्यूअर्स इतने इंटरेस्टेड हैं कि फिर एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, प्रदीप साहू जी। आ, आपका बहुत बहुत स्वागत है DD Morning Show में। क्या हमें सुन पा रहे हैं आप?
हाँ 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 प्रियदर्शनी मैडम सुन पा रहा हूँ मैं। मेरी आवाज आ रही है क्या आपको?
जी सर, जी हम आपको सुन पा रहे हैं, प्लीज अपना सवाल पूछिए।
हाँ, अक्षत भाई and Priyadarshini madam and others, good morning.
बहुत बहुत स्वागत है आपका,
Good morning, good morning Pradeep.
मैं आपके एक्सपर्ट से ये पूछना चाहता हूँ कि सर ये बताइए, आज सब कुछ क्या है, ऑनलाइन हो गया है, डिजिटली एजुकेशन हो गया है, तो आज के समय में भी जब एजुकेशन ग्लोबली यूनिफाइड हो रहा है, सब एक जैसा हो रहा है, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने में ऐसा क्या है जो उसको इन सब चीजों से डिफरेंट बनाता है?
गुड मॉर्निंग। अरे वाह, तो ये डीयू की विशेषता जानना चाहते हैं कि ऑनलाइन डिजिटल लर्निंग के दौर में डीयू में एडमिशन लोग क्यों लें?
प्रदीप साहू ये भोपाल से फोन कर रहे थे। प्रियदर्शनी, नेचुरली पैन इंडिया में एक फैसिनेशन तो रहता है दिल्ली की यूनिवर्सिटी के लिए और जो उनका एक लेगेसी भी है, तो प्लीज थोड़ा सा बताएं उन्हें।
नहीं, वो दिल्ली यूनिवर्सिटी भी ऑनलाइन पैटर्न में वो करने के लिए अभी we are taking some steps.
जी।
We within two to three hours, uh, three years we will be coming into that field.
Right,
उनसे that is also in online admission, online courses, everything it will be done in Delhi University. लेकिन उसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए, क्योंकि उसके लिए हमने मॉडलिटी, उनका प्रोसीजर, हम सारी उसी लाइन पे जा रहे हैं।
बिल्कुल,
क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी अगर वर्ल्ड का, सॉरी इंडिया का अगर नंबर वन यूनिवर्सिटी है, तो हमने उसी पैटर्न में जाए कि हमारे भी जो ऑनलाइन कोर्सेज हो वो भी इसी का बेहतरीन कोर्सेज जाए।
राइट, राइट।
तो हमने किसी एकदम हापाजड़ली एकदम बिल्कुल ऑल ऑफ सडन आप चले जाए और कोई लो फुल्स हो जाए तो फिर हमने प्रॉब्लम ना करें, तो इसीलिए हमने स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं। और जब जाएंगे तो हाँ अब देखेंगे वो भी इंडिया में नंबर वन होगा वो ऑनलाइन कोर्सेज।
अरे बिल्कुल होगा। Professor Gupta, any thoughts on this?
हाँ, यस, जहाँ तक दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात है और हम जब इसको डिस्टिंक्ट मानते हैं, we have a rigorous curriculum.
जी बिल्कुल।
तो रिगरस करिकुलम जो हम लोग फॉलो करते हैं, Delhi University was the first one which started with national education policy, जब कहीं और जगह पर नहीं लागू की गई थी, so we were the first ones in Delhi University.
हम्म, right, हम्म,
और उसी के हिसाब से अब उसमें स्किल एनहेंसमेंट पर इतना ज़्यादा फोकस है कि कोई भी बच्चा जब तक तीन साल या चार साल अपना पूरा करके निकले तो वो अपना कैरियर बखूबी बना सके उन स्किल एनहेंसमेंट कोर्सेज के द्वारा।
ट्रू, हम्म, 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 बिल्कुल। सर, अ, ऐसे में शायद यही वजह है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में कतार लग जाती है बच्चों की और वो बहुत ही तत्पर रहते हैं एडमिशन लेने में।
जी
तो इसमें क्या होता है, लास्ट मोमेंट कुछ उनके चैलेंजेस आते हैं, कोई प्रॉब्लम्स आती हैं, अब किससे बात करें, किससे पूछें, तो ऐसे में कोई ग्रीवेंसेस एड्रेस करने वाला क्या सर्विस है?
कोई
जी, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली जैसे ही एडमिशन प्रोसेस अपना शुरू करती है, सबसे पहले इन्हीं चीज़ों का ध्यान में रखकर एक ग्रीवांस पोर्टल साथ में बनाती है।
हाँ जी, बिल्कुल, ओके,
और ये पोर्टल पॉपअप भी होता है, जैसे ही कोई भी स्टूडेंट एडमिशन की साइट पर जाएगा डीयू की पर, एकदम नीचे एक पॉपअप भी आ जाएगा कि do you want any help और एनी ग्रीवांसेस, एक ये है, वहाँ पर वो पॉट हेल्प करेगा।
हम्म, अच्छा, तो एक वो बॉट आपको हेल्प करेगा। ओके, ओह नाइस,
और दूसरा होता है एक यूजी एडमिशन जो ग्रीवांस है, UG grievance at the rate D U dot A C dot in पर ये ग्रीवांस हमारा जो ऑफिस एडमिशन्स है वो लेता है और विद इन 24 आवर्स उस ग्रीवांस को रिजॉल्व करता है।
वही।
और इस ग्रीवेंस को मैंने कह रहा हूँ, नाउ दिल्ली यूनिवर्सिटी में around 94% of the grievance we have already solved.
जी सर।
It is on paper, it is on record.
hmm. हम्म, तो आपकी
वेल, ग्रीवेंसेस की बात चल रही है और कॉलर्स हमारे साथ तो जुड़ ही रहे हैं। नेचुरली उनके मन में भी बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। यहाँ पर अमित फ्रॉम रांची अपना प्रश्न पूछना चाहते हैं हमारे expert professor Pani and professor Gupta से। Hello Amit, welcome, thank you for joining DD Morning Show. बताइए क्या प्रश्न है आपके?
सर मेरे प्रश्न है सर, मैं क्लास ट्वेल्थ में मैंने पीसीएम लिया हुआ था एंड एंड मेरे को सर डीयू से मुझे बीसीए करना है।
जी। ओके।
अ, और सर, अ, और सर मेरे को, अ, और मेरे को सर कि मैंने इस बार मैं सीयूईटी में I am not getting a good score, तो मैं चाह रहा हूँ कि नेक्स्ट ईयर में फिर से दूँ सीयूईटी।
हम्म।
सर मुझे क्या करना चाहिए सर, नहीं आ रहा समझ।
वही है, नेक्स्ट ईयर के लिए आपने बहुत अच्छा तरह से तैयारी करें, आपको अच्छा तरह से तैयारी करना पड़े, लेकिन निराश ना हो, हमेशा don't think it negative way, means always think positive, and positive think का पॉजिटिव रिजल्ट भी आएगा।
आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, तैयारी करनी पड़ेगी। <laughs> Right, right. हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। आई थिंक, uh, CUET एक ऐसा, uh, प्लेटफॉर्म है जो सबको, uh, एक सामान्य रूप से एक, uh, प्लेटफॉर्म देता है। सर, जाते जाते अगर, uh, आप बच्चों को फाइनल राउंड के लिए कुछ टिप्स देना चाहेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स बताना चाहेंगे, तो वो क्या होंगी?
जी, सबसे पहले जो फाइनल राउंड आने वाला है इसमें ध्यान रखें कि अपने ही पहले प्रोग्राम एलिजिबिलिटी ज़रूर चेक कर लें, उन्हीं प्रोग्राम्स को आप प्रेफरेंस में डालें।
जी। जी।
अदरवाइज़ एडमिशन होने के बावजूद भी या एक्सेप्टेंस के बावजूद भी अगर प्रोग्राम एलिजिबिलिटी या सब्जेक्ट मैपिंग ठीक नहीं है तो फिर भी वो एडमिशन उसको नहीं मिलेगा या आगे कैंसिल हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहला ज़रूर ध्यान कर लें कि जिन कोर्सेज़ को भी वो चूज़ करना चाहते हैं कैंडिडेट्स, उन सबको पहले प्रोग्राम एलिजिबिलिटी ज़रूर चेक कर लें कि उन्होंने उसमें वो सीयूईटी के पेपर्स दिए हैं, उन्होंने ट्वेल्थ में वही सब्जेक्ट्स पढ़े हैं और उसके साथ-साथ क्या वो जो है उस कोर्स की एलिजिबिलिटी में आते हैं।
राइट, राइट। हम्म। बिल्कुल सही। Uh, any parting notes, uh, Professor Pani, before we take a leave?
हाँ, लास्ट टाइम है, लास्ट टाइम के टाइम में हमेशा विजिलेंट होना जरूरी है।
हम्म।
हमेशा अगेन एंड अगेन वो पोर्टल को चेक करें। सर तो कह दिया एलिजिबिलिटी वाले केस में, लेकिन लास्ट मोमेंट में क्या होता है कि स्टूडेंट थोड़ा बहुत केयरलेस हो जाता है, पोर्टल बार बार चेक नहीं करते हैं, तो आप टाइम पास हो जाने के बाद फिर ध्यान आता है कि अरे मैंने भूल गया और ये हो गया, ये नहीं। और again and again you will have to check it the portal regularly.
बिल्कुल। आ, तो आप, आ, पोर्टल चेक करते रहिए, कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास आए उसको तुरंत पढ़ें, सब चीज़ों का ध्यान रखें। And all the very best to everybody who is applying in the last leg of DU admissions.
Thank you professor Pani, thank you professor Gupta अपना टाइम देने के लिए और हमारे व्यूअर्स की क्यूरीज के जवाब देने के लिए भी।
Thank you. Thank you.